हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आप सभी का स्वागत है Jobs24*7 YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट परमानेंट जॉब के लिए बहुत सारे वैकेंसीज को रिलीज़ किया गया है। दोस्तों, ये कोई कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस का जॉब नहीं है, परमानेंट बेसिस पर जॉब है। तो यही दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और जो भी कैंडिडेट्स 10th 12th या फिर ग्रेजुएशन किए हो दोस्तों, या फिर आप पीएचडी भी करके बैठे हो तो भी आप दोस्तों इसके लिए एलिजिबल हो और आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सैलरी आपको दोस्तों इसमें अराउंड आप 40,000 तक गेन कर सकते हो। अब दोस्तों देख लेते हैं क्या क्या पोस्ट के लिए वैकेंसीज को रिलीज़ किया गया है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप न्यू हो चैनल पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। दोस्तों आप स्क्रीन में देख पा रहे हो मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ को ओपन किया हूँ। अब दोस्तों ये कहाँ से रिलीज़ किया गया है इस, इस वैकेंसी को देख लीजिए। Government of India, Indira Gandhi centre for atomic research, Chengalpattu district, Kalpakkam से रिलीज़ किया गया है, ठीक है। अब दोस्तों इसका जो ओपनिंग डेट है 15/4/2021, यानी कि 15 अप्रैल 2021 से स्टार्ट हुआ है सुबह 10 बजे से, और क्लोजिंग डेट है दोस्तों 14 मई कितने बजे तक है आप देख पा रहे हो दोस्तों, ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक है, ठीक है दोस्तों, यानी कि 12 तक, रात के 12 तक, ठीक है। अब दोस्तों देख लेते हैं कि इसमें online application are invited for direct recruitment है इसमें कोई। अब जो इसका जो वेबसाइट का लिंक और ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। डायरेक्ट recruitment देख लीजिए दोस्तों किस किस पोस्ट के लिए पोस्ट देख पा रहे हो, ग्रुप ऑफ पोस्ट यहाँ पे दिया हुआ है, और नेम ऑफ द पोस्ट दोस्तों scientific technical officer, scientific officer, technician B, सभी के लिए दोस्तों पोस्ट को रिलीज़ किया है। टोटल 98 है वैकेंसीज। और दोस्तों स्टिपेंडरी ट्रेनिंग के लिए भी दोस्तों वैकेंसीज को रिलीज़ किया है। टोटल 239 वैकेंसीज हैं। अब दोस्तों सभी पोस्ट का पूरा डिटेल्स में समझ लेते हैं। साइंटिफिक ऑफिसर ई ग्रुप, इसमें दोस्तों एक पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, और डिसिप्लिन देख लीजिए मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग और मटेरियल्स इंजीनियरिंग। एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए पीएचडी इन मेटल मेटलर्जिकल एनर्जी इंजीनियरिंग और मटेरियल्स इंजीनियरिंग विथ बीटेक, ठीक है दोस्तों। अब एक्सपीरियंस भी देख सकते हो, एक्सपीरियंस भी चाहिए दोस्तों मिनिमम 4 इयर्स का। तो अब टेंशन लेने की बात नहीं है दोस्तों, ऐसे भी पोस्ट है जो 10th और 12th या फिर ग्रेजुएशन पास वाले लोगों के लिए भी है, सभी मैं बताने वाला हूँ। मेथड ऑफ सिलेक्शन आप खुद से पढ़ लीजिए दोस्तों, क्योंकि अगर मैं पूरा सबका मेथड ऑफ सिलेक्शन बताने जाऊँ तो वीडियो बहुत ही काफ़ी बहुत ही लंबा हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब जो नेक्स्ट पोस्ट है technique, technical officer E group A post है, और इसमें डिसिप्लिन है केमिकल, ठीक है। टोटल एक पोस्ट है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। अगर आप बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग किए हो विथ मिनिमम 60% मार्क्स तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। अब दोस्तों डिजायरेबल यानी कि दोस्तों ये मैंडेटरी नहीं है, मैंडेटरी जो मैंने आपको बोला उसी वही से मैंडेटरी है।
अब मेथड ऑफ सिलेक्शन आप खुद से देख लीजिए। अब है scientific doctor D group A post है, तीन अनरिजर्व कैटेगरी के लिए पोस्ट है। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख पा रहे हो, पीएचडी इन फिजिक्स या electronics with bachelor science physics में। अब इसमें भी दोस्तों ऐसे बहुत सारे फिजिक्स के लिए matter, material science, metallurgy vacancy one, बहुत सारे हैं दोस्तों, आप खुद से देख लीजिए। सिर्फ मैं आपको शॉर्टकट में बता रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी इसलिए। अब नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों, टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट है। इसमें किस कैटेगरी के लिए कितना है दोस्तों, नंबर ऑफ वैकेंसी एक ही है और ये अनरिजर्व कैटेगरी के है। अगर आप एमएससी या फिर एमटेक किए हो विथ मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स और एटमॉस्फेरिक साइंस से किए हो ना दोस्तों, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। अब दोस्तों नेक्स्ट जो है technician B group C post के लिए है। ये भी दोस्तों इसमें भी एक वैकेंसीज को रिलीज़ किया गया है। इसमें दोस्तों देख पा रहे हो minimum sixty percent marks in S S C with science and maths as a subject, ठीक है, और minimum sixty percent marks in H S C with physics और chemistry and mathematics as a subject. तो दोस्तों जो भी आप दोस्तों सिक्सटी परसेंट मार्क्स एसएससी में लाए हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, यानी कि 10th। या फिर आप दोस्तों सिक्सटी परसेंट मार्क्स एसएससी में नहीं लाए हो तो दोस्तों और भी दिया हुआ है, मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए आपका 12th में, तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है। इसमें एज लिमिट देख लीजिए, मिनिमम एट्टी ईयर्स, एटीन ईयर्स है और मैक्सिमम अपर एज लिमिट है twenty five years. Note candidates who possess valid heavy vehicle driving licence आपके पास होना चाहिए। अब इसमें दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन देख लीजिए, आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होने वाला है और दोस्तों आपका स्टेज टू में एडवांस टेस्ट होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है। अब दो दोस्तों नेक्स्ट जो वैकेंसी है एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप सी पोस्ट, इसमें दोस्तों चार पोस्ट के चार वैकेंसीज को रिलीज़ किया है। अब दोस्तों स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री है, इसमें जो आपको चाहिए 10th दोस्तों फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए बस 10th में, और एट्टी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपिंग स्किल सबको रहनी चाहिए, ठीक है। डिजायरेबल दोस्तों कंपलसरी नहीं है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपको बता दो, ये दोनों आपका एसेंशियल है। इसमें दोस्तों जो सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा twenty five thousand five hundred plus level pay, level four pay matrix plus D A plus allowance जो दोस्तों प्रोवाइड किया जाएगा, तो आपका इन हैंड सैलरी दोस्तों इसमें thirty two thirty five thousand तक आपका बन जाएगी, ठीक है। और दोस्तों इसमें जो सिलेक्शन क्राइटेरिया देख लीजिए, आपका एग्जाम होने वाला है लेवल वन में, जनरल इंग्लिश जनरल नॉलेज होगा और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा स्टेनोग्राफी पोस्ट के लिए। अब दो है क्लर्क पोस्ट का है, इसमें भी दोस्तों देख पा रहे हो आप डिग्री होना चाहिए दोस्तों रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और equivalent with an aggregate fifty percent marks होना चाहिए डिग्री में, किसी भी ग्रेजुएशन होना चाहिए रेलेवेंट डिसिप्लिन से, ठीक है, फिफ्टी परसेंट मार्क्स।
और इसमें जो सैलरी आपको प्रोवाइड किया जा रहा है twenty five thousand five hundred plus allowance, तो आपका thirty two thirty five thousand तक सैलरी बन जाएगी। अब जो नेक्स्ट पोस्ट है ऑक्सिलरी ग्रुप सी पोस्ट है ड्राइवर के लिए, टू वैकेंसीज है दोस्तों। इसमें अगर आप 10th पास किए हो, कितना भी मार्क्स यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, इतने परसेंट से इससे पास किया हो, ऐसा कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, तो बहुत लोगों के लिए दोस्तों ये हेल्पफुल जॉब रहेगा। जो भी दोस्तों अगर 10th पास किए हो उनको जॉब चाहिए तो दोस्तों ये जॉब आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल जॉब होगा, ठीक है। और आपके पास दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है डिजायरेबल, डिजायरेबल मतलब दोस्तों ये कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास है तो well and good. Age limit आपका मिनिमम 18 ईयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम अपर एज लिमिट यानी कि 27 ईयर्स आपका होना चाहिए। इसमें जो सैलरी दिया जाएगा दोस्तों 19,900 दिया जा रहा है प्लस अलाउंस, तो आपका इसमें सैलरी दोस्तों 25 से 30,000 तक आपका बन जाएगी आराम से, ठीक है। मेथड ऑफ सिलेक्शन आप देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है। अब जो दोस्तों नेक्स्ट जो है सिक्योरिटी गार्ड का भी पोस्ट है दोस्तों, दो वैकेंसी रिलीज़ किया है। अगर आप एसएससी पास किए हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है। इसमें दोस्तों एज लिमिट 18 ईयर्स है मिनिमम और अपर एज लिमिट है 27। इसमें सैलरी आपको 18,000 प्लस अलाउंस दिया जाएगा, तो इसमें भी दोस्तों 25,000 तक आपका सैलरी इन हैंड बन जाएगा। अब इसमें और जो है दोस्तों देखिए आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ये तो मैं बता दूँ। अब देखिए group C post work assistant के पोस्ट का है, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 19 है पोस्ट और ई डब्ल्यू एस के लिए 1, तो टोटल हो रहा है 20। इसमें भी दोस्तों अगर आप एस एस सी पास किए हो, यहाँ पे मेंशन नहीं किया हुआ है कि कितने मार्क्स हैं, तो बहुत लोगों के लिए रिलैक्सेशन भी होगा। 10th पास किए हो ना तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। मिनिमम एज लिमिट 18 है और अपर एज लिमिट है 27। इसमें सिलेक्शन क्राइटेरिया आप देख लीजिए, प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा, फिर स्टेज 2 में एडवांस टेस्ट होगा। अब जो नेक्स्ट पोस्ट है दोस्तों कैंटीन अटेंडेंट के लिए 15 है टोटल पोस्ट। इसमें मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए दोस्तों मैट्रिकुलेशन और equivalent from a recognised board of institution. Age limit minimum 18 है और अपर एज लिमिट है 25। सैलरी आपको 18,000 प्लस डियरनेस अलाउंस तो प्रोवाइड किया जाएगा, तो इसमें भी सैलरी आपको 25,000 इन हैंड आपको सैलरी पर मंथ देखने मिलेगा। इसमें भी दोस्तों स्टेज 2 और स्टेज 1 दोनों भी एग्ज़ाम होना होगा, फिर आपका सिलेक्शन होगा। अब बात कर लेते हैं इसमें जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों, सभी पोस्ट के लिए एग्ज़ाम तो होने वाला है स्टेज 1 और स्टेज 2। तो एग्ज़ाम कहाँ से होगा, तो आपको टेंशन लेने की बात नहीं है दोस्तों, जिस भी स्टेट में रहते हो ना उस स्टेट्स में आपका एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पे मेंशन किया हुआ है centre for various stages examination, तो यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों बहुत सारे पॉपुलर जो स्टेट्स हैं ना दोस्तों, बहुत सारे कवर हो रहे हैं स्टेट्स में, देख लीजिए आप। दोस्तों ये कोई ऑफलाइन माध्यम से फॉर्म को भर नहीं सकते हो, यहाँ पे लिखा है how to apply online, तो ऑनलाइन में कैसे भरना है दोस्तों पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेप बाय स्टेप, तो इसे पढ़ के आप ऑनलाइन के माध्यम से अप्लाई कर दीजिएगा। लास्ट डेट है दोस्तों आपको मैंने बता दिया 14 मई 2021 तक आपका लास्ट डेट है। और दोस्तों इस वेबसाइट में आप रिक्रूटमेंट सेक्शन में आप भर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म। तो दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन का लिंक, Official Website का लिंक और इस एडवर्टाइजमेंट पीडीएफ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आपको कोई भी डाउट हो ना तो आप लोग ज़रूर कमेंट सेक्शन में टाइप करके पूछेगा, मेरी हंड्रेड परसेंट कोशिश रहेगी आप सभी का डाउट को क्लियर करने के लिए। अगर इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट हो ना तो आप दोस्तों यहाँ पे हेल्प डेस्क नंबर दिया हुआ है, इनसे आप कॉन्टेक्ट करके पूछ सकते हो। दोस्तों जो भी दोस्तों साइंटिफिक ऑफिसर, टेक्निकल ऑफिसर और साइंटिफिक ऑफिसर ग्रुप डी के पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो ना, तो उनके लिए दोस्तों फॉरवर्ड करना पड़ेगा अपना हार्ड कॉपी, इस एड्रेस पर आप सेंड कर दीजिएगा। और दोस्तों कब तक पहुंच जाना चाहिए, 20 मई तक पहुंच जाना चाहिए आपका हार्ड कॉपी, अगर आप इस तीन में से किसी एक में पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो, ठीक है। स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप सेंड कर सकते हो। तो आपको मैं बता दूं, ये दोस्तों देखिए कलपक्कम और चेंगलपट्टू डिस्ट्रिक्ट से दोस्तों वैकेंसीज को रिलीज़ किया है। तो इसका मतलब ये नहीं है अगर आप सिलेक्ट हो गए तो इधर ही आपका पोस्टिंग होगा, ऐसी बात नहीं है। जितने भी दोस्तों Indira Gandhi centre for atomic research का पीएसयू या फिर जितने भी स्टेट्स में इनका यूनिट है ना, छोटे या फिर बड़ा, वहाँ पर आपका पोस्टिंग हो सकता है, ठीक है दोस्तों। इसमें दोस्तों आप एज रिलैक्सेशन देख लीजिए, up to minimum maximum five years आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा जो भी एससी और एसटी कास्ट के लिए बिलोंग करते हैं, और थ्री इयर्स उन कैंडिडेट्स के लिए मिलेगा जो ओबीसी कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। और टेन इयर्स उन कैंडिडेट्स के मिलेगा जो दोस्तों P W B D plus O B C के लिए थर्टीन ईयर्स है, और टेन ईयर्स दोस्तों बेंचमार्क डिसेबिलिटी स्टूडेंट्स को मिल जाएगा, और फिफ्टीन ईयर्स दोस्तों P W B D plus S C S T category students को फिफ्टीन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। दोस्तों आप एप्लीकेशन फ़ीस देख लीजिए कितना आपको देना होगा। जिस पोस्ट के लिए दोस्तों जो भी पोस्ट वैकेंसीज को रिलीज़ किया है ना, तो सभी पोस्ट के लिए अलग अलग दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस है, आप देख सकते हो। स्टेनोग्राफर के लिए दोस्तों हंड्रेड है, अपर डिवीजन क्लर्क के लिए दोस्तों हंड्रेड है, security guard, work assistant, canteen और ड्राइवर के लिए हंड्रेड है, स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी के लिए भी हंड्रेड है। दोस्तों आप सभी स्क्रीन में देख पा रहे हो, मैंने Official Website को ओपन कर लिया हूँ। यहाँ पर दोस्तों जो फ्लोटिंग में हो रहा है ना, न्यू करके लिखा हुआ है, online application will be available from fifteen to दस बजे सुबह से चौदह मई तक आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन चलेगा। यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे ना तो पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। और दोस्तों जब आप अप्लाई करना चाहते हो तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर दोगे तो आप अप्लाई कर सकते हो रिक्वायर्ड डिटेल्स को फॉर्म भर के, ठीक है दोस्तों। दोस्तों इतने करने की ज़रूरत नहीं आपको, मैं अप्लाई ऑनलाइन का लिंक, ऑफिशियल नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट का पीडीएफ और Official Website का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों अगर आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो भारत में तो आप भर सकते हो इस फॉर्म को। और दोस्तों ये सबसे अभी तक का अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि ये परमानेंट जॉब है, ऊपर से दोस्तों ये सेंट्रल गवर्नमेंट का है, तो आप लोग ज़रूर भर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और हेल्पफुल लगा हो तो ज़रूर वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे को भी हेल्प मिल सके।
अगर आप न्यू हो चैनल पर तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसी प्रकार सबसे पहले डेली recruitment वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट recruitment वीडियो के साथ, तब तक के लिए wish you all the best, take care, thank you.